आप सभी को नमस्कार, मुझे उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज जो है वो क्लास नंबर 18 है। लगातार 21 दिन का मैराथन मैं दे रहा हूं, यानी कि लगातार 21 क्लासेज में आपको पहुंचा रहा हूं। लेकिन जो लग रहा है मुझे वो 21 दिन में कंप्लीट नहीं होगा, एक दो क्लासेस बढ़ जाएंगी। वो आपके फायदे के लिए मैं कर रहा हूँ। आपको पता होगा कि मैं थोड़ा डीप लेके चल रहा हूँ, क्योंकि मैं भी ना रिस्क लेना चाहता ना आप रिस्क लेना चाहते, क्योंकि किसी भी पेपर का जब भी री एग्जाम होता है तो थोड़ा पेपर का लेवल टफ हो जाता है। तो इसलिए मैं आपको, मैं बहुत सारे ऐसे चैप्टर थे जिसको मैं एक दिन में ही कंप्लीट करना चाहता था, लेकिन मैंने देखा कि थोड़ा क्वेश्चन का लेवल बढ़ाया हुआ है, तो मैंने कहा एक दो लेवल और बढ़ा ही देते हैं। तो ये मैं आपके फायदे के लिए कर रहा हूँ। ये इक्कीस दिनों का मैराथन है बिहार पुलिस का, जो सात अगस्त से पेपर स्टार्ट होने वाला है। बिहार पुलिस जो कांस्टेबल की भर्ती आई थी दो हज़ार तेईस में। जो स्टूडेंट्स मुझसे नए नए जुड़ रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद है आप सबका। मेरा एक ही उद्देश्य है, मैं हिंदुस्तान के हर घर में मैथ और इंग्लिश में पहुंचाना चाहता हूं, और इसमें आप लोग मेरा सहयोग कीजिए और आप लोग कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। मैं बहुत सारे बैच स्टार्ट किया हूँ, करने वाला हूं, आप मुझसे जुड़े होंगे तो आप हमेशा जानते रहिए, जिस चीज़ की आपको ज़रूरत हो, जिस चीज़ की आप तैयारी करते हैं, वो बैच को आप पकड़ लीजिए। मेरा कोई भी कोर्स थर्टी वन रुपीज़ का है, आप जानते होंगे। अभी मैं हाई लेवल एक बैच स्टार्ट किया हूँ रेलवे का, एनटीपीसी ग्रुप डी, जिसमें सारा कवर करवा रहा हूँ, एएलपी, टेक्नीशियन, आरपीएफ, एसआई, तो सारा का सात महीने का कोर्स है वो सेवन मंथ्स का, और उसकी भी फीस मात्र मैं इकतीस रुपया ले रहा हूँ। तो मेरा कोई भी, मैं अपने यूट्यूब चैनल me star पे ही लाइव आता हूँ, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं सब कुछ, तो मैं आपके लिए ही कर रहा हूँ। और हर इंसान को थोड़ा बहुत, जब कोई व्यक्ति मेहनत करता है तो उसको भी अपना लोभ होता है, उसकी भी अपने फल की चिंता होती है। तो आप लोग मेरे लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद है, दिल से धन्यवाद है। और मैं भी आपके लिए बहुत अच्छा कर रहा हूँ। आप ही तो मेरी ताकत हो, मनोबल हो। आप अच्छा रिस्पॉन्स दोगे ना, जब कोई टीचर पढ़ाता है और आप उसको अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं तो टीचर को लगता है कि चलो हमने बहुत अच्छा पढ़ाया। तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। आज जो क्लास स्टार्ट होने वाला है, अठारह number class, most important class है, time and work, समय एवं कार्य। यहां से एक क्वेश्चन हर सेट में रहता ही रहता है। पिछला चैप्टर मैंने करवाया था सदा अति क्या कहते हैं चक्रवृद्धि ब्याज, compound interest, दो क्लासेस दिए। तो ये तो बोला मैं एक ही क्लास में कंप्लीट करता, लेकिन देखा कि थोड़ा डाटा आजकल हार्ड आ रहा है तो मैंने दो क्लास दे दिया, थोड़ा डीप मैंने पढ़ा दिया। ये आपके फायदे के लिए किया है। जो स्टूडेंट्स नहीं देखे हैं, मेरे यूट्यूब चैनल me star के प्लेलिस्ट में आप चले जाइए, वहाँ सारा वीडियो पड़ा हुआ है, एक फोल्डर बनाया है मैंने बिहार पुलिस का, आप वो जाके देख लीजिए। आप एक एक वीडियो को देखिए, क्योंकि मैथ सिस्टम से है और आपको पता है मैं करवा भी सिस्टम से रहा हूँ। मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर चैप्टर वाइज करवा रहा हूँ, कहीं कहीं से नहीं करवा रहा हूँ। इससे क्या फायदा हुआ आप देख लो, इक्कीस बाईस क्लास में लगभग आपका पूरा मैथ ही मैंने कंप्लीट करवा दिया। और अगर मैं सेट वाइज करवाता, इतने क्वेश्चन करवा देता, फायदा कुछ नहीं होता, आधा समझ में आता, नहीं समझ में आता। ठीक है, चलिए आप ध्यान से देखना आज की क्लास, इसकी भी दो क्लास लगेगी, वही तो कर रहा हूं मैं, इसको एक ही क्लास में कंप्लीट करता, लेकिन इसमें टाइप्स ऑफ क्वेश्चन बहुत ज्यादा है, तो मैं रिस्क नहीं लेना चाहता। और टेंशन मत लीजिए, मेरे क्लास का ड्यूरेशन बहुत कम होता है, तीस पैंतीस मिनट चालीस मिनट में मैं कंप्लीट कर देता हूं, क्योंकि आप जानते हैं मेरा जो सॉल्यूशन है वो जबरदस्त है, टाइम लगता ही नहीं है, तो आपको उसकी टेंशन नहीं लेना है। खाली आप समझना, मैं जबरदस्त तरीके से आपको बताऊंगा दो दो चार चार सेकेंड में आंसर निकलेगा, घबराना मत। आ, इसका एक फायदा आपको और होगा, मैं आपको एक चीज और समझा दूं, ध्यान से सुनिए। ये चैप्टर आप पढ़ लो बढ़िया से, इसलिए मैं इसमें दो क्लास दे रहा हूं, थोड़ा डीप लेके चलेंगे। ये चैप्टर अगर आप बढ़िया से समझ गए तो इसी का एक पार्ट होता है पाइप एवं टंकी। आप जानते होंगे टंकी वाले, सेम दोनों चैप्टर सेम है। टाइम एंड वर्क, समय एवं कार्य, और पाइप एक टंकी दोनों सेम है। मैं अभी आपको क्लियर करूंगा। ये चैप्टर पढ़िए, वो चैप्टर मुफ्त में मिल जाएगा, पढ़ने की जरूरत नहीं है। खाली उसमें करना क्या, व्यक्ति की जगह नल रख देना या नल की जगह व्यक्ति रख देना, दोनों चीजें सेम होती है, दोनों कैपेसिटी वाले क्वेश्चन होते हैं। जब भी टाइम एंड, जब भी आपको पाइप एंड टंकी वाला क्वेश्चन पूछे तो आपको नल की जगह क्या रख देना है, व्यक्ति रख देना, और मैंने बिठा के बना लेना। एक ही चीज है, दोनों चीजें सेम होती है, खाली इसमें पर्सन यानी कि व्यक्ति और कार्य होता है, उसमें क्या होता है, टंकी होते हैं और नल होते हैं। मैं आपको भी क्लियर करता हूं, देखते जाइए, साथ ही मैं क्लियर करूंगा। पहला क्वेश्चन देखिए, हर तरह का क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। पहला आया हुआ है तो हर तरह के क्वेश्चन आते हैं। पहले क्वेश्चन लिख लीजिए। ए अकेले किसी काम को 40 दिनों में पूरा कर सकता है, बी अकेले उसी काम को 60 दिनों में पूरा कर सकता है, दोनों मिलकर उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेगा। ऑप्शन है 29 दिन, 25 दिन, 32 दिन और 24 दिन। देखिए आपको क्या करना है, ये क्वेश्चन तो बहुत इजी है, लेकिन इस क्वेश्चन पे जो मैं कॉन्सेप्ट समझाऊंगा उस कॉन्सेप्ट को ज्यादा फोकस करना, क्योंकि इसी कॉन्सेप्ट से मैं बड़ा से बड़ा क्वेश्चन बनाने वाला हूं आने वाले समय में। ठीक है, देखिए आपको क्या करना है, तो आपको एक किसी काम को कितनी दिन में करता है, 40 दिन में, तो आप यहां 40 ले लो। और बी किसी काम को कितने दिन में करता है, आप यहां 60 ले लो। जो डाटा है इसका एलसीएम लेकर के यहां रखो नीचे में, तो 40 और 60 का एलसीएम आपको पता होगा 120 आएगा, इतना तो आपको पता होगा। 4 और 6 का एलसीएम निकालो 12, एक जीरो है तो एक जीरो बिठा दो, 120। अब इससे भाग देके यहां पे रखो, आप 40 से इसमें भाग दो, ध्यान सुनना, 40 से आप एक बार में समझ लो, दोनों डाटा हमने यहां पे रख दिया। अब हमने इन दोनों का एलसीएम लेके यहां रखा, ये जो निकला 120, मैं बताता हूं, ये जो निकला आपने 120 निकाला, ये निकला कुल काम, टोटल वर्क। ध्यान से सुन लेना, आगे मैं बड़े बड़े क्वेश्चन इसी से निकालूंगा। ये क्या निकला, कुल काम 120। अगर एक किसी काम को 40 दिन में करता है और 20 60 दिन में करता है, तो इस हिसाब से कुल काम टोटल वर्क कितने दिन का हो जाएगा, 120 दिन का हो जाएगा। ये जो एलसीएम लेके निकालते हो इसे कुल काम बोलते हैं। अब इससे इसमें भाग दो, तो 120 में भाग दोगे 40 से, तो 40 तिया 120, यहां पे 3 आया, ये 3 रखो। ये 3 में जानते हैं क्या होता है, ये 3 हुआ एक दिन का काम, ये 3 क्या हुआ, एक दिन का, लिख लेना बढ़िया से, एक दिन का काम। यानी कि ए जो है एक दिन में तीन काम करेगा, यानी कि तीन बिल्डिंग बनाएगा। अगर 40 दिन में ये बिल क्या कहते हैं कोई काम करता है, ये 60 दिन में काम करता है, तो टोटल काम क्या है 120 काम है। 120 काम है, 120 बिल्डिंग बनानी है, तो एक दिन में ये कितनी बिल्डिंग बना सकता है, तीन बिल्डिंग बना सकता है। यहां भाग दो कि यहां रखोगे, सेम इसमें भी ये भाग दे के यहां रखो, 60 दूनी 120, यहां दो आ गया। समझ गए? कह रहा है कि दोनों एक साथ काम कितने दिनों में, ये क्वेश्चन में कुछ नहीं है, ये दो बुड़बक बनाने वाला क्वेश्चन है, ये बकलोल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में नहीं है। लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है देखना ना, अभी बड़ा बड़ा क्वेश्चन में इसी से यूज करूंगा। तो दोनों एक साथ मिलकर काम कितने दिनों में करेगा, तो टोटल काम कितना है 120 दिन। ध्यान से सुनना, टोटल काम ले लो, टोटल काम 120 दिन, यानी कि 120 बिल्डिंग बनानी है, समझ लो। अब ये दोनों एक साथ कितने दिन में इस काम को करेगा, तो एक दिन में कितनी बिल्डिंग बनाता है तीन, और एक दिन में ये कितनी बिल्डिंग बनाता है दो। टोटल बिल्डिंग बनानी है 120 दिन, तो दोनों मिलकर कितने दिन बनाएगा, तो तीन और दो पाँच, जोड़ के भाग दे देते हैं, पाँच दूनी दस, पाँच चौका बीस, चौबीस दिन इसका आंसर आएगा, option number third, sorry last. आई बात समझ में? ये क्या होता है, इसमें ये चीज सीखना जरूरी है। ये टोटल काम होता है, ये एक दिन का किया गया काम होता है, ये इसके द्वारा एक दिन का काम किया गया होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट। ए बी और सी एक कार्य को क्रमशः 24 दिन, 5 दिन और क्या कहते हैं 24 दिन, 5 दिन और 12 दिनों में पूरा कर सकते हैं। वे एक साथ मिलकर किसी काम को कितने दिनों में करेंगे? तीन आदमी है, सेम वही क्वेश्चन है। ऑप्शन है तीन सही एक बट्टा तेरह, चार दिन, एक बट्टा चौबीस दिन और सात बट्टा क्या कहते हैं कि चौबीस दिन। क्लियर हो गया? तो अब सबसे पहले इसका एलसीएम निकालते हैं। तो 24 का ये हो गया 24, ये हो गया 5, ये हो गया 12, लिख लिए ऐसे। अब तीनों का एलसीएम निकालो तो यहाँ क्या आ जाएगा, तीनों का एलसीएम लोगो तो इसका भी एलसीएम आएगा 24, 5 और 12 का 120 आएगा एलसीएम, ठीक है। अब देखिए 24 से भाग देना है इसमें, तो 24 पंचे 120, 5 आ गया यहाँ पे, भाग देखिए यहाँ रखिए, फिर 5 से भाग दीजिए इसमें, तो फिर क्या आ जाएगा 24 पंचे 120, 24 आ गया यहाँ पे, 12 से 10 आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब टोटल काम क्या है 120 दिन का। अब कह रहा है कि तीनों एक साथ काम कितने दिन में करेगा, तीनों को जोड़ के इससे भाग दे देते हैं, तो 24 5 29, 29 कितना हो जाएगा 39, ये कट जाएगा, तो काट दीजिए 3 से 3 चौका 12, 3 से 13, यानी कि चालीस बट्टा तेरह। इसको फ्रैक्शन में तोड़ेंगे तो 3 सही एक बट्टा तेरह इसका आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अगला देखिए, कॉन्सेप्ट समझ गए ना, वो दोनों क्वेश्चन इजी था, कुछ था नहीं, आया हुआ है, मैं पहले बोला हूं प्रीवियस ईयर का मैं क्वेश्चन सॉल्व करवा रहा हूं, इजी इजी भी आते हैं, हार्ड हार्ड भी आते हैं, हर तरह का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, Y और Z मिलकर किसी काम को 20 दिन में पूरा कर सकते हैं, Z अकेले उस काम को 60 दिनों में पूरा कर सकते हैं, तो Y अकेले उस काम को कितने दिनों में पूरा करेगा? ये अच्छा एक क्वेश्चन है, मीडियम टाइप का, ज्यादा अच्छा नहीं कह सकते हैं। को ऑप्शन है 37 डेज, 30 दिन, 42 दिन और 35 दिन। देखिए आप कैसे बनाएंगे, तो Y और Z, तो Y plus Z, Y और Z मिलकर किसी काम को 20 दिन में करते हैं, तो यहां 20 दिन रख लिए। अब Z अकेले, ध्यान से देखना, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है इस मायने में कि आपको आगे अच्छा सिखाएगा। इसमें बड़े बड़े हैवी हैवी क्वेश्चन आते हैं, ये टाइम एंड वर्क है, इसके क्वेश्चन कुछ बहुत अच्छे होते हैं, जो सत्य है मैं ये बता रहा हूँ, जिस तो आपको इजी क्वेश्चन आ रहा है, इसमें बहुत अच्छे क्वेश्चन होते हैं। Z अकेले उस कार्य को 60 दिनों में कर सकता है, तो ये है Z, तो ये है 60 दिन। आप जानते हैं मैं आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर चैप्टर वाइज करवा रहा हूं, तो मैं सेट जो क्वेश्चन करता हूं ना, तो मैं बड़ा सिस्टम से करता हूं। मैं पहले इजी टाइप का क्वेश्चन उठाता हूं, फिर इसमें मीडियम टाइप का क्वेश्चन रखता हूं, फिर लास्ट में हार्ड टाइप का क्वेश्चन रखता हूं, तभी आपको दिक्कत नहीं होती है। समझ गए? क्वेश्चन सेट करने का भी तरीका होता है, सिस्टम से पढ़ेंगे ना तभी ना मैथ पूरा आएगा, ठीक है। तो अब कितना हो गया देखिए, अब यहां बनाते हैं 20 और 60 का एलसीएम कितना हो गया 60, इसमें से भाग देते हैं 20 या 60, 60 एकान 60, ये आ गया। अब देखो क्या करा है, Y और Z मिलके दोनों काम को कितने दिन में करता है, Y और Z मिलके दोनों काम, Y और Z मिलके टोटल काम तो 60 दिन का है, Y और Z एक दिन में कितना काम कर रहा है 3 भाग, और Z अकेले एक दिन में कितना काम कर रहा है 1 भाग। तो क्या कर रहा है इसमें कि Y अकेले उस काम को कितने दिनों में करेगा। देखिए तो टोटल काम तो है 60 और Y और Z 3 दिन में करता है और Z अकेले एक दिन में करता है, तो Y और Z में से अगर Z वाले को माइनस कर दें तो सिर्फ Y नहीं बच जाएगा, तो 3 में से 1 दो गया तो कितना हो गया 2, ये Y का निकल गया, भाग दे दीजिए कितना आएगा 30, आंसर कितना हो जाएगा इसका 30 दिन, ऑप्शन नंबर सेकंड। आई बात समझ में, क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए इसमें दिक्कत भी नहीं होनी चाहिए, ये सब खाली कॉन्सेप्ट समझने की चीज है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ये 2 से 4 सेकेंड में निकल जाएगा, 2 से 4 सेकेंड में। खाली देखिए, जे के और एल मिलकर एक पुस्तक को 20 दिनों में पूरा पढ़ सकते हैं, जे और के मिलकर उसी पुस्तक को 25 दिनों में पढ़ सकते हैं, तो एल अकेले उसी पुस्तक को कितने दिनों में पढ़ सकता है? ऑप्शन है 140 दिन, 110 दिन, 100 दिन और 125 दिन। देखिए अब पहले क्वेश्चन करते हैं, जो पहले डाटा लिखते हैं जे के और एल, तो यहां लिखिए जे प्लस के प्लस एल, किसी काम को मिलकर कितने दिन में करते हैं 20 दिन में। ऐसे ही लिखना, जो जो है कंफ्यूज करता है ये। अब कर सकते हैं जे और के, तो यानी कि ये हो गया J plus K, J plus K कितने दिन में करता है मिलकर किसी काम को 25 दिन में 25 पुस्तक जो है पुस्तक को पढ़ सकता है। तो एल अकेले उस पुस्तक को कितने दिन में पढ़ेगा, इन दोनों का एलसीएम निकाल लेते हैं। तो 100 एक भाग देते हैं, 20 पंचे 100, 25 से 25 चौका 100। अब कह रहा है कि एल उस पुस्तक को अकेले कितने दिन में पढ़ेगा, तो टोटल कितना आ गया है 100 दिन। अब जे के एल, जे के एल कितना है 5, एक दिन में 5 पुस्तक, आइए जे के और के एक दिन में 4 है ना। तो अगर जे के एल में से जे और के को घटा दें तो एल ए न बचेगा, तो 5 में से 4 गया, कितना हो गया एक भाग दे देंगे, कितना हो जाएगा 100। इसका आंसर कितना आएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि 100 दिन में पढ़ सकता है। क्वेश्चन की लंबाई चौड़ाई देख रहे हैं, घबराना मत, जो क्वेश्चन कर रहा है कहते रहो ये जबरदस्त चीज दिया हूं, इसी से पूरा क्वेश्चन में बनाऊंगा पूरा, आज की क्लास का भी और नेक्स्ट क्लास का भी, यही कॉन्सेप्ट है। तब तो मेरे मैथ बहुत साफ सुथरे हैं, खाली आप समझने की कोशिश करना मैं क्या कर रहा हूं, बनाना नहीं यहाँ पे, ठीक है। और खैर ये तो इजी मीडियम क्वेश्चन है, हार्ड से हार्ड क्वेश्चन भी इसी से बनाएंगे, आप खाली आराम से देखते रहिए। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये वास्तव में, देखिए कितनी आसानी से बनाते हैं। डब्लू और एक्स, आजकल नाम ऐसे ही आते हैं, कन्वर्ट देखेंगे क्वेश्चन ना बढ़ने में डर लगेगा, बाप रे बाप क्या कौन गट्स ही बन गया यार, क्वेश्चन के लंबाई चौड़ाई से क्या होगा, क्वेश्चन के लंबाई चौड़ाई से डर जाएंगे तो हो गया। W और X मिलकर एक काम को 40 दिन में कर सकते हैं, W और X मिलकर एक काम को 40 दिन में, X और Y मिलकर उसी काम को 60 दिनों में कर सकते हैं, W, X और Y सभी एक साथ मिलकर वही काम 30 दिन में कर सकते हैं। तो W और Y मिलकर उस पूरे काम को कितने दिनों में करेगा, कितना समय लगेगा, 36 दिन, 40 दिन, 45 दिन और 50 दिन। अब देखिए इसको बनाते हैं, एकदम घबराना नहीं है, धड़ाक से बनेगा। देखिए बना रहा हूं यहीं, W और X, तो W प्लस X कितने दिन में करता है, 40 दिन में, तो 40, ठीक है। X और Y, X और Y, तो यानी कि X प्लस Y कितने दिन में मिलकर करता है, 60 दिन में, तो 60 उठा लेते हैं, ठीक है। W, X और Y यानी कि W plus X plus Y कितने दिन में, 30 दिन में, तो 30 दिन का डाटा उठा लेते हैं। अब इन तीनों का क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं। निकालना क्या है देख लो, W और Y का निकालना है, यानी कि W प्लस Y का निकालना है। अब इन तीनों का एलसीएम लेते हैं, कितना हो जाएगा, चार चार छः तीन का निकाल लेना, चार छः तीन का निकाल लेना, बारह एक जीरो बिठा देना, एक सौ बीस। अब भाग दो, चालीस तिया एक सौ बीस, तीन दिन, साठ दूनी एक सौ बीस, दो दिन, तीन चौका बारह, एक दिन। अब आ गया। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, अब यहां पे देखो W और Y का निकालना है बाबू, W और Y का। तो अगर हम इसमें से X और Y को घटा दें, ध्यान देखिए, X और Y को घटा दें, X और Y को, क्योंकि ये तीनों है, डब्ल्यू एक्स और वाई में से एक्स और वाई वाले को घटा दें तो किसका निकल जाएगा? ध्यान से देखिए किसका निकल जाएगा, डब्ल्यू वाले का। तो डब्ल्यू ध्यान देखना, तो डब्ल्यू एक दिन में कितना भाग काम करेगा, ध्यान से देखना, डब्ल्यू एक्स वाई और यहां एक्स वाई, तो डब्ल्यू एक्स वाई में से एक्स और वाई वाले को हटा देते हैं तो क्या हो जाएगा, सिर्फ किसका बच जाएगा, डब्ल्यू का। तो चार में से दो घटा देते हैं तो कितना बच गया, डब्ल्यू। ये डब्ल्यू एक दिन में दो भाग काम करेगा, डब्ल्यू का निकाला, आपको निकालना है डब्ल्यू और वाई का। अब वाई का तो फिर डब्ल्यू और एक्स का इसमें से घटा देते हैं तो किसका बच जाएगा, डब्ल्यू एक्स घटा देंगे तो वाई का, वाई का भी निकाल लेते हैं, तो चार में से तीन घटा लेते हैं तो कितना आ गया, एक। अब क्या कर रहा है कि डब्ल्यू और वाई मिलके, तभी तो निकाले हैं दोनों का, मिलके कितने दिन करेगा, तो टोटल काम कितना है 120। और डब्ल्यू और वाई एक दिन में कितना काम करता है, डब्ल्यू एक दिन में दो काम करता है और ये एक दिन में एक काम करता है, दोनों मिलके तो दोनों को जोड़ के भाग देते हैं, कितना आंसर आएगा, 40 दिन। ऑप्शन नंबर दूसरा। देखो दिमाग लगाना, ऐसे ही कंफ्यूजिया कंफ्यूजिया करके देता है डाटा बाबू। कुछ विद्यार्थी डाटा देखता है, बाप रे बाप, मम्मी रे मम्मी, क्या हुआ? पढ़ने से डरता है, एग्जामिनेशन हॉल में माइंड का इतना प्रेशर रहता है, पढ़ने से डरता, बुढ़बा कहीं पढ़ने से डरता है। गट्सी बनो ना जी। बिहार में हम लोग मिट्टी में सीना फाड़ के मैथ निकाले थे, क्या है, मिट्टी में बसता है बिहार में मैथ, कुछ है इसमें? क्वेश्चन को पहले पढ़ो, अब बार बार बनाओ, बार बार मैं एक ही चीज कर रहा हूं, मेरी कॉन्सेप्ट बहुत जबरदस्त है। कितना भी लंबा क्वेश्चन देखो, कितने लाइन का क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पांच छह, छह लाइन का है, और ये तो इतना बोर्ड पे लिखा हुआ है, वहां पे आधे में आता है, ये आठ लाइन का वहां क्वेश्चन दिखेगा, हाफ ही पेज में क्वेश्चन लगा रहता है। विद्यार्थी बाप रे बाप कहां से आ गया था ऐसा क्वेश्चन, पढ़ पढ़े नहीं तो देखो तो यही तो क्वेश्चन है, निगेटिव कभी नहीं होना है, ये हमेशा ध्यान रखना, खूब प्रैक्टिस कर जाओ, जबरदस्त क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट, दिक्कत हो बार बार हो तो करो, वीडियो चला के छोड़ दो, सुना करो, मैं शब्द में ताकत होती है, मैं एक एक चीज समझाता हूं। अब देखिए अगला क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी, बहुत अच्छा। स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चन बेसिक और मीडियम थे, अब ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है। ए और बी किसी काम को मिलके कितने दिन में करते हैं, तीस दिन में। बी और सी किसी काम को बीस दिन में करते हैं, सी और ए पंद्रह दिन में करते हैं, तो तीनों मिलके एक साथ कितने दिन करेंगे? जबरदस्त क्वेश्चन है, it's a very very important, बनेगा ये दो सेकंड के भीतर, खाली कॉन्सेप्ट समझो। ए और बी कितने दिन में, तीस दिन में। बी और सी कितने दिन में, बीस दिन में। सी और ए पंद्रह दिन में। तीनों डाटा उठाओ, डबल डबल है, देख लो, ए और बी, बी और सी, इसको लिखने की जरूरत नहीं यहाँ पे, क्योंकि डबल डबल है। ए और बी लिख लो यहाँ पे, बी और सी, सी और ए। जब ऐसे हो A B, B C, C A, X Y, Y Z, Z X, L M, M N, L L, ऐसे रहता है, तीन नंबर को रिपीट करेगा दो दो टर्म में, तो आप लिखना मत, टाइम बचा लेना। जब कंफ्यूज वाला है तब। अब इन तीनों का आप एलसीएम निकालो, तो तीनों का एलसीएम निकालो, क्या आएगा, साठ, एलसीएम निकाल लेना, ठीक है। अब भाग दो, तीस दूनी साठ, दो, बीस तिया साठ, तीन पंद्रह चौका साठ। अब साठ लो, टोटल काम कितना है साठ। अब तीनों को जोड़ को भाग दे दो, तीन दो पांच चार नौ, यहां तक पहले आया समझ में। अब इसको काटो, तीन से तीन तिया नौ, तीन से बीस, तो क्या हो गया बीस बट्टा तीन। अब यहां ध्यान से देखना, बीस बट्टा तीन आ गया, अगर गलती करोगे तो पछताओगे। अब बीस बट्टा तीन आ गया, अब यहां देखो दो दो आदमी है। अब यहां पे ध्यान देने वाली बात है, यहां पे A B B C C A दो आदमी है, डबल डबल आया है, तो ये जो डाटा आया इसको लास्ट में दो से गुना कर देना, तो कितना हो जाएगा बीस दूना चालीस, चालीस बट्टा तीन, तोड़ोगे फ्रैक्शन में ये आएगा तेरह सही एक बट्टा तीन इसका आंसर है। जब ये सिंगल सिंगल रहता तब बीस बट्टा तीन था, डबल डबल आदमी आ जाए दो से गुना करना, ट्रिपल ट्रिपल आदमी आ जाए A plus B plus C, B plus C plus A, C plus A plus तीन से गुना कर देना। ऐसे उतना डीप आप में नहीं जाता है, दो पे आता है तो मैंने बता दिया। लास्ट में दो से गुना करना ही करना, ध्यान रखना, चालीस बट्टा तीन आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला देखिए, ए एक कार्य को 18 दिन में कर सकता है। क्वेश्चन लिखिए, ए और बी एक साथ करते हुए उसी कार्य को 8 दिन में कर सकता है, जबकि बी और सी एक साथ करते हुए उसी कार्य को 6 दिनों में पूरा कर सकता है। तो ए बी और सी एक साथ उस काम को कितने दिनों में करेगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, घुमा दिया डाटा, लेकिन कुछ है नहीं इसमें, ध्यान से देखिए। तो ऑप्शन है तीन सही एक बट्टा तीन दिन, तीन सही चार बट्टा पांच दिन, चार सही तीन बट्टा चार दिन और चार सही एक बट्टा दो दिन। बड़े आसानी से क्वेश्चन बनेगा, ध्यान से सुनना जो मैं कह रहा हूं। देखिए, एक किसी काम को अठारह दिन में, तो यहां लिख लीजिए आप ए अठारह, ए और बी एक साथ कितने दिन में? आठ दिन में, तो ए प्लस बी आठ दिन में, ठीक है। अब कह रहा है कि बी प्लस सी छह दिन में, तो बी प्लस सी, क्योंकि देखो डाटा सिस्टम से नहीं है तो लिख लेना ऊपर में नाम दे देना। अब तीनों का एलसीएम निकालो, तीनों का एलसीएम निकालो 18, 8 और 6 का, तो मेरे ख्याल से इसका एलसीएम आ जाएगा बहत्तर, आठ नमा बहत्तर, अठारह चौक बहत्तर, छः बारह छक बहत्तर, अड़तालीस आठ छक अड़तालीस हो जाएगा, अठारह से तो नहीं कटेगा, तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा बहत्तर, यानी कि सेवेंटी टू। बेटा कैलकुलेशन बहुत अच्छा रखना है, ये नहीं कि वह मुंडी सोच के सोच रहे हैं एलसीएम कैसे निकलेगा या इसे निकाल रहे हैं, कैलकुलेशन बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छा होना चाहिए। अब आप इसे भाग दे दो, तो भाग दे दो तो अठारह चौक कितना होता है बहत्तर, चार आया पहले, आठ नमा बहत्तर, नौ आया, और छह से भाग देंगे तो बारह छक बहत्तर, तो बारह आया। अब आपको क्या करना है, तीनों एक साथ उस काम को कितने दिनों में करेगा। अब आप ध्यान से देखो तो ए प्लस बी या तो बी प्लस सी और ए यहां है तो बहुत बढ़िया, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो बुड़बक बना रहा है हम लोगों को। ए बी सी एक साथ किसी कार्य कितने, बस हो गया। ए है चार, पूरा काम ले लीजिए पहले बहत्तर, इसमें कुछ करना नहीं है आपको, ये नौ का निकालना ही नहीं था। ए अठारह, ए और बी और बी और सी, डाटा मिस्टेक तो नहीं है क्या इसमें? ए अठारह देख लेते हैं एक बार, ए और बी एक साथ उस काम को आठ दिन में और बी और सी इतना, तो क्या करा है तीनों ए बी सी, तो इसकी तो जरूरत ही नहीं है इसमें। बारह चार सोलह, नहीं क्योंकि हमको ए और बी और सी का निकालना है, तो बस ये चार दिन में, ये बारह दिन में, दोनों को जोड़ देते हैं, बारह चार सोलह, सोलह से भाग देके देखते हैं, आठ दूनी सोलह, आठ नम्मा बहत्तर, नौ बटा दो दिन, यानी कि साढ़े चार दिन, चार सौ। ये तो बुड़बक बना रहा था क्वेश्चन, बा क्वेश्चन में कुछ नहीं था, खाली भौकाल दिखा रहा था, हम इतना है। ये बी प्लस सी फालतू का दे दिया है, ए प्लस बी देने की जरूरत ही नहीं थी, देखे, लेकिन डरा दिया। यही कहता हूं, गट्स ही बनी अंदर से, कुछ नहीं रहता, डब्बा रहता है कुछ कुछ, कितना भयंकर लग रहा है, बाप रे क्या होगा। ए प्लस बी तो कुछ था नहीं, डायरेक्ट से दोनों से निकाल लिए। ये बुड़बक बना रहा था, डाटा डरा रहा था, बेवकूफ बनाने की हम आपको कोशिश कर रहा है, बेवकूफ बनाए हैं इसको, ठीक है, ध्यान रखना है ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला अगला देखिए, एक्स अकेले एक कार्य को 20 दिनों में पूरा कर सकता है और वाई उसी कार्य को 50 दिनों में पूरा कर सकता है। वे दोनों एक साथ मिलकर कार्य शुरू करते हैं, लेकिन पांच दिनों बाद वाई काम छोड़ देता है, तो शेष काम को पूरा करने, पांच दिनों बाद एक्स काम करना छोड़ देता है, तो शेष कार्य को वाई कितने दिनों में करेगा? जाहिर सी बात है जो छोड़ के जाएगा तो बाकी तो जो रहेगा वही ना काम करेगा जी। क्वेश्चन आंसर ऑप्शन है पैंतीस दिन, सैंतीस दिन, बत्तीस पॉइंट पांच दिन और छत्तीस दिन। देखिए कुछ नहीं है क्वेश्चन, उसी कॉन्सेप्ट से बना देता हूं, वही कॉन्सेप्ट सब जगह यूज करूंगा, वही ग्राफ मेथड बोलते हैं इसको, टॉपिक का नाम, मतलब ये जो मैं सॉल्यूशन कर रहा हूं इसका ग्राफ मेथड नाम है, ठीक है, जिसे मैं सॉल्व कर रहा हूं। एक्स अकेले उस काम को 20 दिन में, तो ये है 20, और वाई अकेले उस काम को 50 दिन में, तो ये है वाई। तो पहले निकाल लेते हैं कि इस हिसाब से काम कितने दिन का हो गया, 100 दिन का काम हो गया। एक दिन में ये कितना काम करेगा एक्स, पांच दिन, पांच भाग, आप 50, एक दिन में ये काम कितना काम करेगा, दो भाग। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, अब यहां से ट्विस्ट आ गया। अब क्वेश्चन देखिए यहां क्या कर रहा है, वे दोनों एक साथ मिलकर शुरू तो करते हैं, लेकिन पांच दिनों के बाद एक्स काम छोड़ देता है। हम हैं एक्स और आप हैं वाई, दोनों आदमी एक बिल्डिंग बनाने की सोचे, बिल्डिंग बना देंगे, सौ दिन में बिल्डिंग बनानी थी। बात को समझ, हम उस बिल्डिंग का एक दिन में पांच भाग बना सकते हैं, पांच भाग तैयार कर सकते हैं।
आप दो भाग तैयार कर सकते हैं या ऐसे समझ सकते हैं, और आपको थोड़ा मैं अच्छा समझा सकूं, ध्यान सुनिए। 100 बिल्डिंग बनानी थी, हम है एक्स, आप हैं वाई, 100 बिल्डिंग का 100 मकान बनाना है, 100 मकान 100 बिल्डिंग बनानी है। एक दिन में मैं 5 बिल्डिंग बनाता हूं, एक दिन में आप 2 बिल्डिंग बनाते हैं। दोनों आदमी काम शुरुआत किए, देखते काम दोनों काम शुरुआत किया, लेकिन 5 दिन बाद एक्स छोड़ के भाग गया, मैं भाग गया 5 दिन बाद, मैं भगोरा हो गया, आपको छोड़ दिया, धोखा दे दिया मैं आपको। लेकिन 5 दिन तक तो मैं काम किया था आपके साथ। काम शुरू करते हैं लेकिन 5 दिनों बाद एक्स काम छोड़ देता है। तो 5 दिन तक तो मैं काम किया था आपके साथ, काम तो दोनों आदमी शुरुआत किए थे, तो 5 दिन तक तो काम किए, तो 5 दिन में तो कुछ बिल्डिंग बना के गया हूं आपके साथ, तो वो बोले निकालिए। तो एक दिन में हम दोनों मिलके कितनी बिल्डिंग बना लेंगे, 5 2 7, तो 5 दिन में दोनों मिलके कितनी बिल्डिंग बनाए होंगे, तो 7 पंचे 35। तो जब तक, जब मैं गया, छोड़ के गया मैं 5 दिन बाद, तो 35 बिल्डिंग बना चुका था, 100 बिल्डिंग बनानी थी, 35 बिल्डिंग में बना दिया हूं। तो 100 में से 35 घटाते हैं तभी ना बाकी बिल्डिंग निकलेगा, क्योंकि 35 तो बना के गया था मैं। तो 100 में से अगर हम 35 घटा देते हैं तो कितनी बिल्डिंग बनानी है बाकी, 65 बिल्डिंग बनानी है बाकी। ये आया समझ में। अब ये 65 बिल्डिंग कौन बनाएगा, मैं तो भाग गया, मैं तो धोखेबाज हो गया, बेवफा हो गया, मैं आपकी मोहब्बत को मैं समझ नहीं पाया, विश्वास नहीं था, भाग गया मैं। अब बचे आप, आप बचे ना, तो अब तो ये 65 बिल्डिंग आप ही को बनाते हैं, आप ही को बनाना है ना। अब आप एक दिन में कितनी बिल्डिंग बनाते हैं, 2, तो 65 बिल्डिंग बनाने में कितना टाइम लगेगा, 2 से 65 को क्या करते हैं, भाग दे देते हैं, तो बत्तीस पॉइंट पाँच, साढ़े बत्तीस दिन हो गया। ऑप्शन नंबर थर्ड, साढ़े बत्तीस दिन में आप बिल्डिंग लगा के फेंक दोगे, आंसर निकल गया। कभी कहेगा ए भाग जाएगा, कभी कहेगा बी भाग जाएगा, जो भाग जाएगा वो जितने दिन तक काम होगा निकाल देना, बाकी जो बचेगा वही करेगा। क्वेश्चन घुमाता फिर आता, ये 2 पे भी आता है, लेवल बढ़ाया तो 3 आदमी पे भी आता है, घबराना कुछ नहीं है, कॉन्सेप्ट यही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन देखिए, क्लियर है यहां तक कंप्लीट। देखिए बेहतरीन क्वेश्चन है ये, घबराना नहीं है। तभी तो बोलता हूं कि मेरे क्लासेस में टाइम नहीं लगेगा, मैं दो दो कहता रहा हूं, दो दो चार चार सेकंड में उड़ा देता हूं मैं क्वेश्चन को। देखिए अब आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है ये, इसकी एक क्लास में आपको और दूंगा। स्नेहा अकेले एक काम को 30 दिनों में पूरा कर सकती है। स्नेहा अकेले एक काम को 30 दिनों में पूरा कर सकती है और अंजू अकेले उसी काम को 45 दिनों में पूरा कर सकते हैं। अंजू ने शुरुआती 15 दिनों तक अकेले काम किया, फिर काम छोड़कर चली गई। तो स्नेहा अकेले उस काम को, शेष काम को कितने दिनों में करेगी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन जो कह रहा है उसके अकॉर्डिंग काम कर दीजिए, आंसर निकल जाएगा। 28 दिन, 20 दिन, 27 दिन और 21 दिन, ठीक है। देखिए क्वेश्चन, इसके अगली जो क्लास होगी बाबू बहुत बेहतरीन क्लास होने वाली है जी। देखिए स्नेहा अकेले उस काम को 30 दिन में करती है तो 30 दिन ले लेते हैं।
और अंजू अकेले उस काम को 45 दिनों में करती है, तो 45 लेते हैं। इस हिसाब से टोटल काम कितने दिन का हो गया, 90 दिन का काम हो गया। 30 दिन में कितना भाग करी, एक दिन में तीस तिया नब्बे और ये पैंतालीस दूना नब्बे। यहां तक तो क्लियर हो गया। अब हम देख लेते हैं यहाँ पे, अब हम क्या देखते हैं कि अब देखिए कह रहा है कि अंजू अकेले उसी काम को 45 दिनों में कर सकती है। अंजू ने शुरुआती 15 दिनों तक अकेले काम किया और फिर वो काम छोड़कर चली गई। तो 15 दिन अकेले काम किए अंजू, तो 15 दिन तक तो कुछ ना कुछ काम की होगी। तो 15 दिन में कितने, तो अंजू ये है, उल्टा मत देखना है, स्नेहा ये है और अंजू ये है। तो अंजू एक दिन में कितना काम करती है, दो, तो 15 दिन में कितना काम की होगी, 15 दूना 30। अब ये काम छोड़ के चली गई, तो टोटल काम कितना था, 90 दिन का, तो शेष काम कितना बचा, 90 में से 30 घटा दीजिए, कितना बचा, 60। अब ये 60 दिन का काम कौन करेगी, अंजू तो भाग गई, अब बच्ची स्नेहा, तो स्नेहा करेगी, तो स्नेहा एक दिन में कितना भाग काम करती है, 3 भाग, तो 60 भाग कितने दिनों में करेगी, 3 से भाग देते हैं, यानी कि 20 दिन। इसका आंसर कितना आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकेंड, 20 दिन। आई बात समझ में, पूरा क्लियर हुआ। आज की क्लास में दो ये चार क्वेश्चन था जो ठीक था। आप जैसे देखिए हर तरह का लेवल होता है, तो आप में उतना लेवल तो है नहीं, जो था वो लेकिन इसकी अगली क्लास बेहतरीन क्लास होने के बाद टेंशन मत लीजिए, दो जो चार सेकंड क्वेश्चन का थोड़ा लेवल बढ़ाएंगे, क्वेश्चन है तभी बोला हूँ दो पार्ट दे दिया हूँ, और मेरे क्लासेज में टाइम नहीं लगता, उनको पता है, मैं तीस पैंतीस चालीस मिनट में बड़ा से बड़ा क्वेश्चन कंप्लीट करवा देता हूँ पूरा पार्ट। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप अपने और अपनों का ख्याल रखें। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान।